Hello guys, welcome back again. आप देख रहे हैं gadgets technical और आप सभी का फिर से स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। सो गाइस, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं ये है फोर पोर्ट usb hub और आज इस वीडियो में मैं इसका अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। ब्रांड की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जिंक करके ये ब्रांड है और बॉक्स पैकिंग यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही सिंपल है। ब्राउन कलर का यहाँ पे बॉक्स आपको देखने को मिल जाएगा। तो चलिए इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। और बॉक्स में सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे कुछ इस तरह का यहाँ पे आपको एक पेपर कार्ड देखने को मिल जाएगा। इसमें यहाँ पे आपको कस्टमर केयर नंबर भी दिया है, साथ ही साथ ईमेल आईडी भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। और इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं usb hub जो है वो ब्लैक कलर में यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। मैट ब्लैक फिनिश के साथ ही आपको देखने को मिल जाएगा। और फ्रंट लुक यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आपको कंपनी का लोगो भी देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पे इसकी साइज भी आप देख सकते हैं, कॉम्पैक्ट साइज का है ये। और पीछे की तरफ यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे भी आपको ब्लैक कलर का मैट फिनिश में बॉडी देखने को मिल जाएगा। इसकी अगर मैं क्वालिटी की बात करूँ तो यहाँ पे आपको क्वालिटी जो है वो प्राइस के हिसाब से काफी अच्छा देखने को मिल जाता है। साथ ही साथ इसकी अगर मैं वायर की क्वालिटी की बात करूँ तो यहाँ पे आपको वायर का जो क्वालिटी है ये यहाँ पे आपको स्टैंडर्ड क्वालिटी देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे अगर मैं वायर की लंबाई की बात करूँ तो तकरीबन आपको चौबीस से लेकर पच्चीस इंच का यहाँ पे आपको वायर का लंबाई देखने को मिल जाएगा। अब बात करेंगे यूएसबी पोर्ट के बारे में। यहाँ पे आपको चार यूएसबी पोर्ट देखने को मिल जाते हैं और चारों यूएसबी पोर्ट को आप एक ही टाइम पे इस्तेमाल में ले सकते हैं। अब मैं आपको बता दूं ये जो हब है इसका इस्तेमाल आप कैसे कर सकते हैं, मतलब क्या क्या चीज के लिए कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप पेन ड्राइव से डेटा ट्रांसफर करने के लिए कर सकते हैं, साथ ही साथ यहाँ पे आप कीबोर्ड माउस के लिए भी कर सकते हैं। आपके पास अगर वाईफाई एडेप्टर है या फिर डोंगल है तो उसके लिए भी इस हब का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करेंगे क्या ये हब आपको खरीदना चाहिए या नहीं खरीदना चाहिए। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, ये हब मैंने लिया है वन नाइनटी नाइन रुपीज में। ये हब जो है आपको अगर दो सौ रुपए के आसपास मिल जाता है तो आप इसको खरीद सकते हैं। और इसके अलावा अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे आप कीबोर्ड माउस चलाने के लिए ले सकते हैं, प्रिंटर या फिर आप पेन ड्राइव का इस्तेमाल करने के लिए इसको ले सकते हैं। अगर आप हार्ड डिस्क के लिए लेना चाहते हैं तो यह हब मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा। सो गाइस, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और इसके अलावा अगर आपके कोई और सवाल है तो आप नीचे मुझे कॉमेंट्स कर सकते हैं। चलिए मैं आपको मिलता हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप मेरे साथ बने रहिए, देखते रहिए gadgets technical.